जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। दोस्तों, बात कर रहे हैं वृश्चिक राशि के जून 2021 राशिफल की। इस महीने में ग्रहों की क्या स्थिति रहेगी और उसका आपके कार्यक्षेत्र पर, आपकी आर्थिक स्थिति पर, स्वास्थ्य पर, शिक्षा पर, प्रेम और वैवाहिक जीवन पर क्या असर पड़ेगा, इस वीडियो में बात करेंगे। साथ ही वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। वीडियो के अंत में हम आपको बताएँगे ग्रहों के अशुभ प्रभाव से बचने के लिए कुछ उपाय। तो आइए बात करते हैं वृश्चिक राशि के जातकों के लिए जून 2021 का ये महीना कैसा रहेगा। दोस्तों, इस महीने आप निष्ठा और लगन के साथ काम करेंगे। नौकरी में प्रमोशन के योग बन रहे हैं। विरोधियों द्वारा षड्यंत्र की आशंका है तो थोड़ा सावधान भी रहने की जरूरत है। 15 जून को सूर्य के गोचर परिवर्तन के बाद कार्यक्षेत्र में थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव रह सकता है। राहु के गोचर के कारण व्यापार में साझेदारी के साथ उलझनों की स्थिति भी बन सकती है। ये समय बिजनेस के लिहाज से थोड़ा सा कमजोर कहा जा सकता है। हालाँकि व्यापार के दृष्टिकोण से महीने के जो शुरुआत की समय रहेगा वो अनुकूल रहने की संभावना है। कार्यक्षेत्र की अगर बात करें तो करियर के लिहाज से ये महीना आपके लिए मिला जुला फल लेकर आएगा। नौकरी पेशा जातकों के लिए ये समय अच्छा रहेगा। थोड़ी बहुत चुनौतियां रहेंगी, लेकिन आप अपने कार्यों में सफल रहेंगे। आपके दसवें भाव में देवगुरु बृहस्पति विराजमान है, जो कि कर्म, व्यवसाय, आपके पद और ख्याति का भाव माना जाता है। बृहस्पति के इस गोचर के दौरान आप बहुत ही लगन और निष्ठा के साथ अपने कार्यक्षेत्र में जुटे रहेंगे। आपके दशम भाव के स्वामी का जो गोचर है ये संकेत दे रहा है कि आपको नौकरी में प्रमोशन मिल सकता है। हालाँकि राहु के गोचर की वजह से आपके जो विपक्षी हैं वो आपके खिलाफ षड्यंत्र भी रच सकते हैं। आपको थोड़ा सावधान भी रहना पड़ेगा। राहु की सप्तम भाव में उपस्थिति आपके व्यापार के साझेदार के साथ कुछ समस्याएँ हो सकती हैं। व्यापार की गति थोड़ी कमजोर भी रह सकती है। 15 जून के बाद ग्रहों के राजा सूर्य अष्टम भाव में चले जाएँगे, जिससे कार्यक्षेत्र में उतार चढ़ाव की भी संभावना है। व्यवसाय करने वाले जातकों के लिए उत्तरार्ध का समय अनुकूल रहने की उम्मीद है। अगर आर्थिक स्थिति की बात करें तो वृश्चिक राशि के जातकों के लिए आर्थिक दृष्टि से यह महीना आपकी मेहनत के अनुसार आपको फल देगा। आप जितनी मेहनत करेंगे उसी के अनुपात में आपको फल मिलेगा। भाग्य ना तो आपकी बहुत ज़्यादा सहायता करेगा और ना ही बाधा पहुंचाएगा। सबसे बड़ी बात यह है कि कार्यक्षेत्र में आपको निजी प्रयासों से ही लाभ मिलेगा। अगर आप सोचेंगे कि किसी अन्य व्यक्ति की मदद से आपके काम बनेंगे तो ये आपकी भूल है। एक साथ तीन ग्रह यानी मंगल, बुध और शुक्र की उपस्थिति आपके आठवें भाव में रहेगी, जो ये संकेत देती है कि ये महीना आमदनी के मुकाबले आपके खर्चे ज़्यादा रह सकते हैं। इसलिए बजट बनाकर चलना बहुत ज़रूरी है। गैर ज़रूरी और विलासिता की वस्तुओं पर खर्च करने से आप परहेज करें, नहीं तो आप आर्थिक संकट में फंस सकते हैं।
स्वास्थ्य की अगर हम बात करें तो ये महीना वृश्चिक राशि के जातकों के लिए स्वास्थ्य के लिहाज से थोड़ा सा कमज़ोर कहा जा सकता है। स्वास्थ्य समस्याओं से जूझना पड़ सकता है। सप्तम और अष्टम भाव पर पाप ग्रहों का प्रभाव रहेगा, जो ये संकेत दे रहा है कि कुछ बीमारियाँ आपको परेशान कर सकती हैं। आपको रक्त विकार होने के कारण बीमारियों का सामना करना पड़ेगा, साथ ही त्वचा से जुड़े रोग हो सकते हैं। इस समय में कोई भी छोटी से छोटी बीमारी है तो उसे नज़रअंदाज बिल्कुल ना करें, तुरंत डॉक्टर की सलाह लें, अपने खान पान का ध्यान रखें, पौष्टिक और सादा भोजन ही करें, मसालेदार और ज़्यादा तली भुनी तेल युक्त चीज़ों से दूर रहें, खुद को शारीरिक रूप से सक्रिय रखें, कुछ ना कुछ करते रहें, योग करें, व्यायाम करें, छोटा मोटा काम करते रहें। अगर बात करें प्रेम स्थिति और वैवाहिक स्थिति की, तो वृश्चिक राशि के जो लोग प्रेम संबंधों में हैं उनके लिए ये महीना सामान्य रहेगा, न ज़्यादा अच्छा और ना ही ज़्यादा बुरा। शनि की दृष्टि आपके पंचम भाव पर होने से आप में साथी के प्रति वफादारी की भावना बढ़ेगी, इससे रिश्तों में गंभीरता भी आएगी, मैच्योरिटी आएगी और आपके प्रति साथी का नज़रिया ज़्यादा बढ़िया होने लगेगा, बदलने लगेगा। एक दूसरे के प्रति प्रेम की भावना भी बढ़ेगी। प्रेमी जातकों का ज़्यादातर समय अच्छा रहेगा और विवाहित जातकों के लिए ये समय थोड़ा सा तनावपूर्ण कहा जा सकता है। किसी बात को लेकर एक दूसरे से वैचारिक असहमति, वैचारिक मतभेद हो सकते हैं, जिसकी वजह से थोड़ा बहुत तनाव रह सकता है। दरअसल ग्रहों के राजा सूर्य और छाया ग्रह राहु एक साथ सप्तम भाव में उपस्थित हैं, जो कि विवाह, जीवन साथी और पार्टनर का भाव है। इस युति के कारण आपस में खींचतान हो सकती है, वाद विवाद की स्थिति बन सकती है। आपसी विवाद को धैर्य के साथ सुलझाना ही जरूरी है। किसी भी ऐसी बात में अपने रिश्ते में किसी तीसरे व्यक्ति को ना घसीटें, नहीं तो बात बिगड़ सकती है। ससुराल पक्ष की ओर से हस्तक्षेप होगा तो बात और ज़्यादा बिगड़ेगी, इसलिए बेहतर यही होगा कि आप अपने मनमुटाव को अपने आप ही सुलझा लें। महीने के दूसरे पड़ाव में जब सूर्य अष्टम भाव में चले जाएंगे, तब दाम्पत्य जीवन में थोड़ा अच्छा समय शुरू होगा और ससुराल पक्ष के लोगों से भी अच्छी तरह से बातचीत होगी। पति पत्नी के बीच आपसी सामंजस्य और प्यार भी बढ़ेगा। बात करते हैं पारिवारिक स्थिति की। ये महीना आपके पारिवारिक जीवन के लिए शुभ रहने की संभावना है। परिवार का भाव माने जाने वाला दूसरे भाव के स्वामी बृहस्पति चतुर्थ भाव में आ जाएंगे, जो माता और आनंद का भाव कहा जाता है। बृहस्पति की इस स्थिति के परिणाम स्वरूप पारिवारिक जीवन शांतिपूर्ण और सुखद रहने की संभावना है। परिवार के सदस्यों में एक दूसरे के प्रति प्रेम की भावना रहेगी।
अपनापन बढ़ेगा, एक दूसरे के प्रति केयर की भावना बढ़ेगी, सब एक दूसरे के कार्यों में सहयोग देंगे, परिवार का माहौल सकारात्मक और सुकून वाला रहेगा। हालांकि ग्रहों के सेनापति मंगल की दृष्टि आपके द्वितीय भाव में होने पर परिवार में छोटी-मोटी अनबन हो सकती है, लेकिन स्थिति नियंत्रण में रहेगी। कोई भी स्थिति आउट ऑफ कंट्रोल नहीं होगी, घर का माहौल खराब नहीं होगा। छोटे भाई बहनों के साथ छोटी मोटी नोकझोंक हो सकती है। बाकी आपके भाई बहनों के साथ, परिवार वालों के साथ संबंध अच्छे बने रहेंगे। परिवार में उनकी भूमिका काफ़ी मायने रखेगी। घर में शुभता बढ़ाने वाला कोई मांगलिक कार्यक्रम भी हो सकता है, लिहाजा अतिथियों का आगमन भी होगा। उनके आने से घर गुलजार होगा और आपके घर में आनंद की वृद्धि होगी। घर का माहौल बहुत खुशनुमा रहेगा। इस महीने शनि का गोचर भी होगा, जो कि आपको रिश्तों के प्रति वफादारी निभाना सिखाएगा, रिश्तों के प्रति आकर्षित करेगा। संबंधों में परिपक्वता आएगी, आप मैच्योर बनेंगे, संबंधों को सुधारने की कोशिश करेंगे। और कोई भी अगर पहले से परेशानी चली आ रही थी किसी रिश्ते के बीच में, तो उसे सुधारने में, उसे सही करने में भी आपका महत्वपूर्ण योगदान रहेगा। इस महीने आपके अंदर एक अलग ही परिवर्तन आएगा, जो कि सकारात्मक पहलू होगा कि आप मैच्योर बनेंगे, पहले से ज़्यादा मैच्योर बनेंगे। अब बात करते हैं उपायों के बारे में, जो ग्रहों को आपकी कुंडली में मजबूत बनाए रखेंगे। मंगल को मजबूत बनाने के लिए, चूंकि आप मंगल की राशि हैं, आप 21 मंगलवार व्रत रखें और इस व्रत में आप नमक का प्रयोग ना करें, यानी कि जब आप एक वक्त का खाना खाएंगे तो वो मीठे से खोलना है। इसके अलावा आप हनुमान चालीसा या बजरंग बाण का पाठ करें, यह आपके लिए बहुत लाभकारी रहेगा। भगवान विष्णु की भी आप उपासना करें, ये आपकी जीवन में जो भी परेशानियां आ रही हैं उसे कंट्रोल करने में मदद करेगा। तो दोस्तों, ऐसी ही और अधिक जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। धन्यवाद।